दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का रेलवे भर्ती 2019। जी हाँ दोस्तों, बड़ी खबर आ रही है रेलवे भर्ती 2019 की परीक्षा को लेकर। इसके बारे में विस्तार से बात करेंगे और आपको बताएंगे आखिर क्या चीज़ें ज़रूरी हैं और कब हो सकती है आपकी परीक्षा। लेकिन उससे पहले आप में से जो छात्र घर बैठे कुछ ना कुछ कमाई करना चाहते हैं, उसके लिए मेरे पास एक ऑप्शन है। नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में आपको एक एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा, जिसको डाउनलोड करके और शेयर करके आप रोज़ हज़ारों रुपए की अर्निंग कर सकते हैं। यानी घर बैठे 20 से पच्चीस हज़ार रुपये आप आराम से कमा सकते हैं, केवल उस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके और शेयर करके। तो डाउनलोड करने का लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। तुरंत डाउनलोड करके हज़ारों रुपये की इनकम कर सकते हैं। आइए, बड़ी खबर जो है रेलवे ग्रुप डी को लेकर वो कुछ इस प्रकार से है। मेरे प्यारे दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं, आजकल के इस जीवन में मनुष्य को एक अच्छी नौकरी की काफ़ी आवश्यकता है। लोग एक अच्छी नौकरी प्राप्त करने के लिए काफ़ी कठिन परिश्रम करते हैं। सरकारी नौकरी को लोग काफ़ी सुरक्षित मानते हैं। रेलवे की नौकरी सरकारी नौकरी में काफ़ी खास मानी जाती है। आज के इस लेख में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि रेलवे ग्रुप डी 2019 के लिए उम्मीदवारों के लिए एक ज़रूरी सूचना क्या है। जी हाँ, रेलवे ग्रुप डी भर्ती 2018 का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के दौरान उम्मीदवारों को कंप्यूटर आधारित परीक्षा का प्रवेश पत्र का निचला हिस्सा मांगा जा रहा था। इंपॉर्टेंट बात है, उम्मीदवारों को कंप्यूटर आधारित परीक्षा का प्रवेश पत्र का जो नीचे का हिस्सा है वो मांगा जा रहा था। इसलिए 2019 में होने वाली रेलवे ग्रुप डी की परीक्षा के लिए अभ्यर्थियों को प्रवेश पत्र का निचला हिस्सा संभाल कर रखना होगा। ये बात आपको ध्यान रखनी है। आपको अपने प्रवेश पत्र का जो निचला हिस्सा है उसको संभाल कर रखना होगा। आइए परीक्षा के बारे में थोड़ी जानकारी ले लेते हैं। रेलवे ग्रुप डी भर्ती 2019 की परीक्षा नवंबर या दिसंबर महीने में हो सकती है। ऐसा अनुमानित है कि इस साल के अंत तक यानी नवंबर दिसंबर में रेलवे ग्रुप डी की परीक्षा संभावित है। उम्मीदवारों को परीक्षा में अच्छे अंक लाने के लिए 2018 के ग्रुप डी परीक्षा के सभी प्रश्नों का समाधान करना होगा, जिससे कि उन्हें परीक्षा में आने वाले प्रश्नों का अनुमान मिल सकता है। ज़्यादातर प्रश्न उसी आधार पर फिर से पूछे जाएंगे। तो देख सकते हैं परीक्षा आपकी नवंबर दिसंबर में होने की संभावना है। फिलहाल इस बात का कोई कंफर्मेशन नहीं है, पहले भी थोड़ा हो सकती है, ठीक है। बाकी जो महत्वपूर्ण बात यह है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आप देखते रहें, उससे आपको फ़ायदा मिलेगा। तो ये बात बिल्कुल सही है, आप कोशिश करिए जितना मिल सकता है आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ज़रूर सॉल्व करें। आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।